Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 26, ठीक है, 9th क्लास की है और साइंस सब्जेक्ट की बेटा आपकी ये वर्कशीट है, ठीक है, 2 तारीख की है और हिंदी मीडियम में, इंग्लिश मीडियम के लिए बेटा अलग से बन चुकी है तो आप वहाँ से देख लेना। इसमें हम कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं बेटा? जीवन की मौलिक इकाई। ओके, इसमें आज हम पढ़ेंगे एक अलग कोशिकांगक के बारे में जो कि क्या है, प्लास्टिड। ओके, और इससे पहले हमने काफ़ी सारे कोशिकांगक पढ़ चुके हैं, आज हम इसको पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी क्या इम्पोर्टेंस है, क्या इसकी ज़रूरत है, कहाँ पाया जाता है, किस में पाया जाता है, सब जानेंगे। ओके, तो यहाँ पर जिज्ञासा और ज्ञान बेटा बातें करते ही रहते हैं हर वक्त, इस मतलब कि किसी न किसी टॉपिक के ऊपर। तो आज किसके ऊपर कर रहे हैं? प्लास्टिड के। तो ज्ञान पूछ रहा है जिज्ञासा दीदी से कि जिज्ञासा दीदी, पौधे की पत्तियों का रंग हरा और फूलों का रंग अलग-अलग क्यों होता है और कैसे होता है? ठीक है, तो वो क्या बताती है कि ज्ञान, हम जानते हैं कि प्लास्टिड दोहरी झिल्ली वाला कोशिका अंगक है। हमें ये तो पता है बेटा, देखो ये कोशिका है मान लो, ठीक है, तो कोशिका के अंदर ये केंद्रक है और इसके बीच में जो ये होता है कोशिका द्रव्य, इसमें अलग-अलग क्या पाए जाते हैं, कोशिका अंगक, जिसमें से एक क्या है, को प्लास्टिड है। ठीक है, तो प्लास्टिड जो है वो क्या है बेटा, हर एक जितने भी कोशिका अंगक है ये सभी एक झिल्ली द्वारा घिरे होते हैं। तो जो प्लास्टिड है वो दोहरी झिल्ली द्वारा घिरा होता है, ठीक है, यानी कि इसकी दो परतें होती है, एक बाहरी परत और एक भीतरी परत। ठीक है, तो दो परतें होती हैं इसकी। ओके, जो केवल पादप कोशिका में स्थित होता है और ये केवल पादप कोशिकाओं में ही पाया जाता है प्लास्टिड। ठीक है, जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता। प्लास्टिड दो प्रकार के होते हैं और ठीक है, ल्यूकोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट। अब ये दोनों क्या है बेटा, ल्यूकोप्लास्ट क्या है, ल्यूको का मतलब होता है बेटा श्वेत, ठीक है, या रंगहीन, इसीलिए इसका मतलब क्या, इसका नाम क्या पड़ा, ल्यूकोप्लास्ट पड़ा। तो यह अंगक पादप कोशिका में, अब देखो बेटा ये क्या है, ल्यूकोप्लास्ट को हम कह सकते हैं कि ये श्वेत तथा रंगीन होता है और यह अंगक पादप कोशिका में खाद्य पदार्थों यानी कि प्रोटीन, स्टार्च और तेल आदि का भंडारण करता है। ठीक है, क्योंकि ये और कार्य तो कर नहीं सकता क्योंकि ये रंगहीन होता है, तो ये स्टोरेज का, भंडारण का कार्य करता है। ठीक है, अब बेटा दूसरा क्या है, क्रोमोप्लास्ट। ठीक है, तो इस प्लास्टिड में विभिन्न रंग के वर्णक जैसे कि पीले, नारंगी और लाल इत्यादि होते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर बेटा अलग-अलग रंग के, क्रोमो का मतलब रंग होता है, ठीक है, तो इसमें अलग-अलग तरीके के वर्णक पाए जाते हैं। ठीक है, जो क्या काम करते हैं, जो पादपों में फूलों तथा फलों को विभिन्न रंग प्रदान करते हैं। ठीक है, जिस क्रोमोप्लास्ट में हरे रंग का वर्णक होता है वो क्लोरोफिल कहलाता है। ठीक है, तो जोन सा क्रोमोप्लास्ट होता है, अगर देखो क्रोमोप्लास्ट है, क्रोमोप्लास्ट कई होंगे अब, ठीक है, हर कोशिका के अंदर, तो जिसके अंदर क्रोमोप्लास्ट के अंदर हरा रंग पाया जाएगा, हरा वर्णक, वो क्लोरोफिल होता है उसमें, तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट बोल देते हैं उस क्रोमोप्लास्ट को। ठीक है, तो जो पत्तियाँ और जो पत्तियाँ तथा पादप को हरा रंग प्रदान करता है, ये क्या होता है बेटा? मतलब कि क्लोरोफिल क्या करता है? पत्तियों और पौधों को हरा रंग प्रदान करता है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट में जीव जगत की सबसे महत्वपूर्ण जैव रासायनिक क्रिया, ठीक है। तो क्रोमोप्लास्ट जो होता है, क्लोरोप्लास्ट क्लोरोप्लास्ट में जीव जगत की सबसे महत्वपूर्ण जैव रासायनिक क्रिया यानी कि प्रकाश संश्लेषण होती है, क्योंकि बेटा प्रकाश संश्लेषण किसकी उपस्थिति में होती है? क्लोरोफिल की उपस्थिति में होती है, ठीक है। और क्लोरोफिल कहाँ पाया जा रहा है? क्लोरोप्लास्ट के अंदर पाया जा रहा है। तो इसका मतलब जो क्लोरोप्लास्ट है, जैव रासायनिक प्रक्रिया थी जो प्रकाश संश्लेषण, वो कहाँ पर होगी? क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही होगी, ठीक है। और ये सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी में क्या बनता है बेटा? भोजन बनता है, और भोजन नहीं बनेगा तो कोई भी जीवित जीव जगत का यानी कि जीवित जितने भी प्राणी हैं वो नहीं बचेंगे जीवित, ठीक है, अगर उनको भोजन नहीं मिलेगा तो। इसके भीतर पाए जाने वाली खाली स्थान, ओके बेटा, अब तुम यहाँ पे देखो, ये वाला डायग्राम है, ये तुम्हें दिखाया गया प्लास्टिड का, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ब्लर दिखाई देगा, लेकिन बेटा ये डायग्राम ही ऐसा है, ओके। तो यहाँ तुम समझो, मैं जो बोल रही हूँ उसको सुनो। ये क्या है बेटा? पादप कोशिका है, ठीक है। पादप कोशिका में ये अलग अलग क्या है? कोशिका अंगक है, ठीक है। इसमें से एक कोशिका अंगक क्या है बेटा? ये प्लास्टिड है, ओके। अब ये प्लास्टिड जो है, अगर हम इसको काट के देखेंगे तो हमें इसमें क्या क्या दिखाई देता है बेटा? तो इसके अंदर जो ये है बेटा वाइट, मतलब कि ये दिख रहा है खाली स्पेस, ठीक है, ये क्या बोला जाता है? स्ट्रोमा बोला जाता है। और जो तुम ये लेयर देख रहे हो एक के ऊपर एक, इसको क्या बोलते हैं? थाइलेकोइड्स, ठीक है, थाइलोकोइड बोलते हैं इनको। और ये देखो इसकी बाहरी परत है और ये इसकी भीतरी परत है, ठीक है, दो परत थी इसमें। और बेटा इसके अंदर क्या पाए जाते हैं? डीएनए पाया जाता है, ठीक है। और इनको जो ये दिख रहे हैं तुम्हें हल्के कलर के जो ये लेयर दिख रही हैं, इसको बोलते हैं ग्रैनम, ठीक है। और जो ये डार्क भी हैं, ठीक है, मतलब इसको कट करके देखेंगे तो ये क्या है? ल्यूमेन, ओके। और इसमें बेटा क्या होते हैं? राइबोसोम भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर खुद का राइबोसोम, ये डॉट डॉट देख रहे होंगे तुम, ये डॉट डॉट सी क्या है? ये राइबोसोम है, ओके। तो ये इसका स्ट्रक्चर होता है, आकार होता है, ठीक है। अब इसमें क्या बोला गया है बेटा कि इसके भीतर में पाए जाने वाले खाली स्थान को स्ट्रोमा बोलते हैं, हमने देख लिया, ठीक है। जो एक तरल पदार्थ मैट्रिक्स से भरा होता है, तो मतलब जो ये खाली स्थान होता है बेटा, खाली, जैसे हमारा ब्लड होता है, ब्लड के अंदर अलग अलग कणिकाएं पाई जाती हैं, लेकिन जो कणिकाएं हैं वो किस में होती है? एक द्रव के अंदर होती है जिसको मैट्रिक्स बोलते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर भी ऐसा एक तरल पदार्थ होता है जिसको मैट्रि जो मैट्रिक्स से भरा होता है। अब जिसमें क्या होता है बेटा, ये तरल पदार्थ जो मैट्रिक्स से भरा होता है, इसके अंदर बहुत सी झिल्ली वाली परतें होती हैं, ठीक है, जिन्हें हम क्या बोलते हैं? थाइलोकोइड। ये झिल्ली वाली बेटा देखो ये परतें देख रहे हो, इनको क्या बोलते हैं? थाइलेकोइड, ओके।
माइटोकॉन्ड्रिया की तरह प्लास्टिड में भी अपना डीएनए और राइबोसोम होता है, ठीक है। और माइटोकॉन्ड्रिया हमने अभी पढ़ा था बेटा कल, तो उसका खुद का अपना क्या था, डीएनए था, प्रोटीन था। जैसे खुद की अपनी अगर दुकान हो या शॉप हो तो हम क्या करते हैं, हम जो मर्जी चाहें तब ले सकते हैं, अपना जो जिस टाइम हमें जो काम करना है आसानी से कर सकते हैं। ऐसे इसका खुद का डीएनए और प्रोटीन होता है, तो जब इसको जो ज़रूरत होती है ये उसका यूज कर लेता है, ठीक है। तो ये तो था प्लास्टिड के बारे में। अब बेटा नीचे ज्ञान दोबारा से एक और क्वेश्चन पूछ रहा है दीदी से कि दीदी प्रकाश संश्लेषण क्रिया क्या होती है, ठीक है। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बेटा आप सेवन्थ क्लास से भी पढ़ते आ रहे होंगे, सिक्स्थ से भी, ठीक है। तो क्या होती है कि ज्ञान पौधों में होने वाली प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सभी जीवों के लिए एक बहुत सी महत्वपूर्ण क्रिया है, ठीक है। तो मतलब जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है वो बहुत इंपॉर्टेंट है सभी जीवित जीवों के लिए। हमने अभी बात की क्योंकि इसमें क्या बनता है बेटा, खाना बनता है और सभी खाना खाते हैं, खाने के बिना एनर्जी नहीं मिलेगी, ठीक है। तो यह क्रिया पादप कोशिका के क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल वर्णक की वजह से संभव हो पाती है, क्योंकि बेटा पादप कोशिकाओं में ही क्या पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, मतलब कि प्लास्टिड पाया जाता है, और प्लास्टिड के अंदर क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया हो पाती है। ओके, जंतु कोशिका में ये नहीं पाया जाता, इसलिए हम सब क्या होते हैं, पौधों पर डिपेंड होते हैं अपने खाने के लिए, भोजन के लिए, ठीक है। इस क्रिया में हरे पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, अब ये कैसे बनाते हैं बेटा भोजन, तो इस क्रिया में हरे पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वायु से कार्बन डाइऑक्साइड तथा भूमि से जल लेकर कार्बनिक खाद्य पदार्थों जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है, यानी कि ग्लूकोज का निर्माण करते हैं और साथ ही ऑक्सीजन गैस को बाहर निकालते हैं, ठीक है। तो इन दो चीज़ों का निर्माण करते हैं। आप यहाँ रिएक्शन से देख सकते हो, ये जो तुम्हें अभिक्रिया दिखाई गई है, जल लिया और जल लिया और क्या ली, कार्बन डाइऑक्साइड ली, प्रकाश की उपस्थिति में और क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्या बना दिया, ग्लूकोज बना दिया, ऑक्सीजन बना दी, और जो एक्स्ट्रा का जल बच गया बेटा वो वापस से हमें इधर मिल गया, ठीक है। तो ये तो थी आपकी आज की वर्कशीट। इसके कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं बेटा। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कोशिका अंगक कौन सा है? तो मतलब प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन सा आवश्यक कोशिका अंगक है जिसमें क्लोरोफिल पाया जाएगा। क्लोरोफिल किसमें पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट में, और क्लोरोप्लास्ट किसमें पाया जाता है, प्लास्टिड अंगक के अंदर पाया जाता है। तो आप क्या लिखोगे कि प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक कोशिका अंगक क्या है, प्लास्टिड। आप प्लास्टिड भी लिख सकते हो या प्लास्टिड भी लिख सकते हो, ओके। तो आप जो भी लिखना चाहो वो लिख लेना। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है बेटा, प्लास्टिड के विभिन्न प्रकार और उनके कार्य लिखिए, ठीक है। तो इसके प्रकार और विभिन्न कार्य हमने अभी यहाँ पढ़े थे बेटा, एज इट इज़ है बिल्कुल, इसलिए यहाँ से आप कर सकते हो इसको। क्या लिखोगे, प्लास्टिड के दो प्रकार हैं, ल्यूकोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट। ल्यूकोप्लास्ट में क्या है, ये श्वेत और रंगीन है, यह पादप कोशिकाओं में खाद्य पदार्थों को भंडारण में यूज होता है, ये लिख दोगे पूरा। क्रोमोप्लास्ट में क्या रखोगे, इस प्लास्टिड में विभिन्न रंग के मतलब कि वर्णक पाए जाते हैं, जैसे ये हो गए, और पादपों में फूल और फलों को विभिन्न रंग प्रदान करते हैं ये। और जिस क्रोमोप्लास्ट में हरे रंग का वर्णक होता है उसे क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, जो क्या करता है, पादप और पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है।
और क्लोरोप्लास्ट में जीव जगत की सबसे महत्वपूर्ण जैव रासायनिक प्रक्रिया होती है जो कि प्रकाश संश्लेषण होती है। तो यहाँ तक लिखोगे, हमें कार्य लिखना था, ठीक है, यहाँ से लेकर ओके यहाँ तक आप लिख दोगे, ये आपका हो जाएगा सेकंड क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अब बेटा थर्ड क्वेश्चन क्या है कि प्रकाश संश्लेषण का संक्षेप में वर्णन करो। ओके, मतलब कि आपको कम से कम शब्दों में बताना है क्या होता है। तो कैसे लिखोगे, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, वह प्रक्रिया जिसमें हरे पौधे सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वायु से कार्बन डाइऑक्साइड तथा भूमि से जल लेकर कार्बनिक खाद्य पदार्थों जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, से भी लगा लेना कार्बोहाइड्रेट्स यानी कि ग्लूकोज, इसको ब्रैकेट में कर लेना ग्लूकोज को, का निर्माण करते हैं तथा ऑक्सीजन गैसों, ठीक है, ऑक्सीजन गैस O2 आएगा, ठीक है, ये गलत लिखा गया, O2 लिख लेना, O2 बाहर निकालते हैं, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया कहलाती है, ठीक है। और ये आपको क्या लिखना है, समीकरण लिख देना है, ठीक है, यहाँ से बिल्कुल। और जो ये है बेटा, ये क्या है, C six H twelve O six, okay. अच्छे से तुम्हें देखना है ये रिएक्शन, तो यहाँ से देखो, यहाँ से लिखना है इस रिएक्शन को, इसमें यहाँ पर आपको लिखना है प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति भी, ओके। तो ये आपका थर्ड का आंसर हो गया। अब फोर्थ का क्या है बेटा, क्लोरोफिल किस प्लास्टिड में पाया जाता है और कौन सी दो कोशिका अंगकों में उनका अपना डीएनए होता है। तो हमने अभी पढ़ा था बेटा कि क्लोरोफिल क्या होता है, क्रोमोप्लास्ट प्लास्टिड में पाया जाता है और माइटोकॉन्ड्रिया एवं प्लास्टिड कोशिकांगों का अपना खुद का डीएनए एवं राइबोसोम होता है, ओके। तो इनका खुद का अपना डीएनए और राइबोसोम होता है, किसका, माइटोकॉन्ड्रिया का और प्लास्टिड कोशिकांग का, ओके। तो बेटा ये थी आपकी आज की वर्कशीट, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आई होगी और अगर कोई डाउट रह भी जाता है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, ठीक है। और जो अपना नेक्स्ट टॉपिक होगा हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तो तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.